अस्सलामुअलैकुम। आज हम डिस्कस करेंगे चैप्टर नंबर वन का topic number 1.2 physical quantities. All measurable quantities are called physical quantities. वो क्वांटिटीज़ जिनको आप मेज़र कर सकते हैं वो कहलाती हैं Physical Quantities. ठीक है, जैसे कि हमारे पास लेंथ है, आप लेंथ को मेज़र कर सकते हैं। मैस हो गया, आप मैस को मेज़र कर सकते हैं कि ये चीज़ टू के जी की है, फोर के जी की है। ठीक है, तो इसे हम क्या कहते हैं? Physical quantities. टाइम है हमारे पास, टाइम को मेज़र कर सकते हैं आप कि एक जगह से दूसरी जगह जाने में आपको कितना टाइम लगा, तो आप इसे मेज़र कर सकते हैं। टेम्परेचर है, आप टेम्परेचर को मेज़र कर सकते हैं। ठीक है, अब Physical Quantities, let's suppose कि मैं एक हाइट मेज़र करने जा रही हूँ और मैं कहती हूँ कि उसकी लेंथ 104 है। ठीक है, अब 104 क्या, ठीक है, 104 क्या चीज़ है? 104 हमारे पास मिलीमीटर है, सेंटीमीटर है या फिर मीटर है। ठीक है, तो जब कभी हम एक Physical Quantities की बात करते हैं तो Physical Quantities को हम दो चीज़ों में सब्सक्राइब करते हैं। अब मैंने लिखा 104 सेंटीमीटर। ठीक है, अब यहाँ पर हमारे पास टू पार्ट्स हैं। एक हमारे पास है 104, इसे हम न्यूमेरिकल पार्ट कहते हैं, और सेकंड है हमारे पास सेंटीमीटर, इसे हम कहते हैं यूनिट। अब जो हमारा न्यूमेरिकल पार्ट है उसे हम मैग्नीट्यूड भी कहते हैं। ठीक हो गया। अब जो Physical Quantities हैं हमारे पास, उसे फर्दर टू टाइप्स में डिवाइड कर दिया गया। अब वो टू टाइप्स हमारे पास कौन सी हैं? फर्स्ट है हमारे पास बेस क्वांटिटीज़, ठीक है, और सेकंड है डिराइव्ड क्वांटिटीज़। अब बात करते हैं बेस क्वांटिटीज़ की। ठीक है, तो बेस क्वांटिटीज़ जैसा कि आपको नाम से ही मालूम हो गया है कि बेस, बेस का मतलब क्या है? बेस कहते हैं हम किसी चीज़ की बुनियाद को। बेस का मतलब होता है बुनियाद। लाइक सपोज कि आप एक बिल्डिंग खड़ी करने जा रहे हैं तो आप पहले उसकी बेस बनाते हैं। ठीक है, बुनियादें बनाते हैं आप उसकी। जब बुनियादें एक बार बन जाती हैं तो उसके ऊपर जितने मर्जी चाहें आप फ्लोर बना सकते हैं। ठीक है, तो सेम ऐसे ही टोटल हमारे पास सेवन Physical Quantities हैं, ठीक है, जो किसी से भी नहीं बनी। अब वो सेवन Physical Quantities कौन कौन सी हैं, ठीक है, उनमें हमारे पास लेंथ है, मैस है, टाइम है, temperature, electric current, intensity of light, amount of substance. तो ये जो है ये हमारे पास टोटल सेवन Physical Quantities हैं। ठीक हो गया। अब हम चलते हैं डिराइव्ड क्वांटिटीज़ की तरफ कि डिराइव्ड क्वांटिटीज़ क्या हैं। ये जो डिराइव्ड क्वांटिटीज़ हैं, डिराइव्ड फ्रॉम बेस क्वांटिटीज़, ये डिराइव्ड हुई हैं बेस क्वांटिटीज़ से, जो हम पहले स्टडी कर चुके हैं कि हमारे पास टोटल कितनी बेस क्वांटिटीज़ थी, सेवन बेस क्वांटिटीज़ थी हमारे पास, ठीक है। तो इन बेस क्वांटिटीज़ को फर्दर मिलाकर जो नई क्वांटिटीज़ बनाई जाती हैं उन्हें हम कहते हैं डिराइव्ड क्वांटिटीज़। ठीक हो गया। फॉर एग्जांपल हमारे पास फोर्स है, वॉल्यूम है, एक्सेलरेशन है, प्रेशर है, स्पीड है, डेंसिटी, वर्क, एनर्जी। तो ये सब क्या है हमारे पास, ये डिराइव्ड क्वांटिटीज़ हैं। ठीक है। अब आपको यहाँ पर क्लियर नहीं हो रहा होगा कि आ, कैसे बेस क्वांटिटीज़ को मिलाकर हमने डिराइव्ड क्वांटिटीज़ बनाई हैं। ठीक है। तो ये चीज़ आपको टॉपिक नंबर 1.3 जब हम पढ़ेंगे तो उसमें आपको क्लियर हो जाएगा कि बेस क्वांटिटीज़ के मिलने से डिराइव्ड क्वांटिटीज़ कैसे बनती हैं। तो ये था हमारा आज का लेक्चर। मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।